हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तु दा सक्सकंद्रा दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग बिहार दरोगा 2020 की जो नई वेकेंसी आई है उसके PT exam के लिए Practice State No.15 को कवर करेंगे दोस्तो इससे पहले हमने State No.1 से लेकर के 14 तक को कवर कर लिया था एक बग 6 से ज़्यादा प्रश्णों को हम लोगों ने कवर किया है तो आप लोग करेंट फेर वाला भी वीडियो देख लिजेगा लिंक डिस्क्रिप्शन में है और वीडियो के लाश्ट में आप एक कमेंट करके आपना स्कूर जरूर बता जीजेगा चानल पर नया है तो सब्स्राइब करके बेल आइकन को दबा जीजे ताकि रेगुलर नोटिफिकेशन आपको मिलते रहा है तो चलिए बेना देरी के सेशन शुरू करते हैं वीडियो पसंद आएगी तो लाइक और सेर जरूर कर जीजेगा पहला प्रसन देखिएगा फ्रेंड्स कि राष्टिय भरती एजनसी के दवरा भविस्य में आईजित की के परिणायम की वैतता कितने दिनों के लिए होगी तो देखिए जितना जल्दी आप लोग एंसर दीजेगा उतना ही जल्दी हम लोग सेशन को हजवा है समाप्त कर लेंगी तो देखिए सई अंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन भी तीन साल तक दूसरा प्रशन है कि निमलिक स्कित परजातियों में से किस प्शु के दूद में सबसे कम वश्राप्रतिशत पाए जाती है तो सबसे कम वश्राप्रतिशत जो है यह होलकिश्ळीन वाली गायरी सकुता प्रशन चंद्रयायन की चंज्डिया की शत्तह प सतना स्थ पूछी जा रहे हैं? लेंडिंग किती थी है 7 सितंबर 2019 को और इसका प्रशेपन कप किया गया था तो 22 जुलाई 2019 को किया गया था नेक्स्ट कोस्टन देखिएगा कि भारत का समिधान के किस समिधान अधिनियम के दवरा देश की पंचायती रद संस्थाओ तथा नगर निकाय को समिधानिक अस्तर प्रदान किया गया important question है तो देखेगा ये किया गया 73 और 74 समिधान संसोदन के दवरा ये दोनों जो समिधान संसोदन हैं ये 1993 में हुए थे ठीक है फ्रेंट्स और 73 समिधान संसोदन के दवरा समिधान के भाग 9 में और 243 में क्वास से ले करके और तक में जो है इसका प्रधान किया गया है और इसे 11 अनुसुची में रखी गई है उसके बाद अगर बात करते हैं 74 समिधान संसोदन के द्यान रखी का 74 समिधान संसोदन ये भी 1993 में हुआ था और इसके तहट जो है समिधान के भाग 9 को में ठीक है भाग 9 को में और 243 तो से ले करके यह और छो तक में जो है इसको रखा गया है और बारहुई अनुसुची में जो है इसका प्राउधान है ध्यान रखेगा चलिए अगला कोसन दिखेगा कि सरदार पटेल को सरदार की उपादी किस अंदोलन के सफल नत्रित्व के बाद प्रदान की गई तो यह किया गया है बार्दोली सत्यागरा की सफल नत्रित्व के बाद और बार्दोली की महिलाओं ने सरदार को जो है सरदार पटेल को सरदार की उपादी प्रदान की थी चलिए अगला कोसन दिखेगा नेक्स्ट कुस्टन है फ्रेंड यह मैद का प्रशन है देखिए 75,000 रुपय में एक कार खरी दीती है कौन रीमा और इसको रिपेनिंग पर 10,000 का खर्ज करती है बाद में यह कार चीरू को 15% के लाब पर बेशती है यहां से आप रीमा का CP निकाल लेजे और रीमा का आपकी से निकाल है जो विक्राय मूल होगा और चीरू जो है फिर 15 पर चिसत के लाब पर फिर से रीतुको बेशती है दूसरे एक लड़की है रीतु को रीतू का जो क्राय मूल हो जाएगा वह क्या हो जाएगा ही क्या लिए खरे लिए उस तरह साप निकाल लेजेगा से इ जल का सुधिकरन किया जाताए तो दिखे जल का सुधिकरन किया जाता है कोलोरीन की द्वारा अगला पढ़ेंगे वीक्रेम्सर पड़ेंगे तो दूद का घंक तो क्याहिए तो दूद के गम्सर होसे जब यहनड करन पी जाती है ठीक है फ्रेंट्स और जो हमारी मान स्पेशियों में ठकावट होती है यह इसी लैक्टिक अमल के अधिकता के कारण से होती है अगला कॉस्चन पढ़िएगा कि आसु यानि किटियर्स में निमलिकित में से कौन सा एंजाइम पाये जाता है तो यह कौन सा ट्रेन को पकल लेती है तो दूसरी ट्रेन का आप से गती पुछा जा रहा है तो देखिए कुछ नहीं करना है देखिए दो घंटे के बाद खुलती है और चार घंटे में पकल लेती है तो यहां से इसका स्पीड आपको नहीं निकाली जगा कितना लेती है चार जाएगा तो कितना है जाएगा 60 mm per hour चली अगला कुंसर देखिएगा कि एक देख एक रासन काड़ी हो जना कब सुरू होगी यह हो चुकी है एक जुन 2020 से अगला कुंसर देखिएगा फ्रेंस कोस्टन नमबर 13 है कि आसात जिसको के डिप्रेशन कहा जात तो देख लीजेगा हम लोगों ने एक से लेकर के 20 तक के करेंट है फिर इसके टेस्ट को कवर कर लिए थे तो देखें सही अंसर होगा इसका option भी दिपिका बाधिकोन को दिया गया ये सितार वादक हैं उस्ताद अला रखा खां ये ताबला वादक हैं और पंडित सिवकुमार सर्मा ये संतूर वादक हैं पाकिस्तान में कहां अवस्तित हजार साल पुरा ने सिवाले तेजा सिंग मंदरी को वो हाली में हिंदुओं के लिए खोला गया है तो यह खोला गया है सियाल कोट में अगला कोस्टन देखिए सो वर्ग गज का छेतरफल का अर्थ आपको वर्ग मिट्र में निकालना है तो आप लोग निकाल लेजिए सयंसर हो जागा इसका ऑप्सन है 83.6 वर्ग किलोमेटर नि और उसके बाद जमो कस्मिर के लगते है ठीक है फ्रेंट्स चलिए नेक्स्ट कोस्टन देखिएगा नेक्स्ट कोस्टन मैत का है इसको आप लोग सॉल्व कर लिजेगा सही अंसर इसको मैं बता दे रहा हूं 18 का जो सही अंसर हो जागा ऑप्सन भी हो जागा 5 गंटे 15 मिनट नेक्स्ट कोस्टन देखिएगा कि भारत के द्वारा जी सैट 30 एक उपगरा है इसका प्रचेपन किसके सहयोग से किया गया है तो इसके सहयोग से एरियन एस्पेस इसको कि एउरोपियन एस्पेस एजंसी कहा जाता है इसी कि सहयोग से किया गया है फ्रेंच गयाना से इसका में से किस देश में 2019 में पहली बार विस्व कआप किरकड जीता है इंग्लैंड ने किसको हराया था न्यूजिलेंड को अगला कोस्टं दिखिएगा कि किस अस्थान को समुद्र पुद कहते हैं तो ये कहा जाता है गंगासागर को गंगासागर कहाँ है तो गंगास अगर जो है हुगली के निकट है किसके निकट है हुगली के निकट है ध्यान रखिएगा चलिए नेक्स्ट कुशन देखेंगे कि निलिखित किस गरंथ ने गांधी जी को सर्वोदय के के लिए प्रेडित किया था तो ये कौन सा ग्रंथ किया था है सक समथ कभ से प्रारanges हुआ था और मधर है यह हुद संग्यति इस बि now कॉर्टिर कोस्टिन नर्टिश्टर के ने मौलिक अधिकारों पर प्रस्ताव को अपने किस अधिवेशन में स्रिकार किया था तो ये किस अधिवेशन में किया था कराची अधिवेशन में जो कि 1931 में हुआ था और फ्रेंस इसके अध्यक्सता किस ने किया था ये भी पुछा जाता है तो इसके अध्यक्सता किया था किसने सरदार बला भाई पटेल नहीं कि अगर बात करें कि लहाओर अधिवेशन 1929 की तो ये भी इंपोर्टिंट है इसके अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ था नेक्स्ट कोस्टन देखेंगे प्रती चक्रवात यानि कि एंटी साइक्लोन से संबंदित निम्न लेकित कतनों पर विचा है एंटी साइक्लोन में और साइक्लोन में जो है clockwise घुमती है चलिए तिसरा है ये भी सही है तो सही अंसर इसका हो जाएगा और संदी एक और तीन जो हैं सही है नेक्स्ट कोस्टन देखेगा कि निम्न लेकित में से किस राज में तीन दिवसे नमस्ते और चाउच्छा उच तो सही अंसर इसका option से यहाँ वर्षा प्राय दो पहर से पहले होती है यह गलत है बाकि सारे जो है इसकी विशिष्टा है इसके बारे में थोड़ा से जान लीजिए यह होता है क्या है तो समवहनिये वर्षा की जो है भूतल की जो हवा है वो गर्म होने के बाद जो है यह और हलकी हो जाती है और इसे के कारण यह उपर उठने लगती है और समवहनिये धराव का निर्मान होता है चलिए अगला कोशन देखिएगा कि सुर्य हमें सुरियोदय के कुछ पहले से एमसुरियास्त के कुछ जेर बात दिखाई देता है इसका कारण क्या है इंपोर्टें लाल रंग जो दिखाई पढ़ता है वो किसके कारण पढ़ता है तो प्रकिरनन के कारण पढ़ता है अगला कोशन देखिए गा कि केंध्रियों मंतर मंदल ने सुप्रीम कोट में quark को धकेल दिया जाता है तो फिर छोड़ दिया जाता है तो क्या होगा? quark के साथ क्या होगा? तो 32 का सह अंसर क्या हो जागा? 32 का सह अंसर हो जागा option C धकेले हुई इस्तिती में ही बना रहेगा. Next question देखेगा, कि जब किसी वर्फ के तुकड़े पर दवाव बढ़ाया जाता है, दावल बढ़ाया जाता है, तो इसका गलनांग, यानि कि मेल्टिंग पॉइंट जो है, क्या होगा? इंपोर्टेंट है तो देखिए जब किसी बर्फ के तुकड़े पर दाब बढ़ाये जता है तो उसका गलनांग घटता है ठीक है क्या होता है इसका गलनांग जो है घटता है यानि कि कम हो जाता है अप्सन ये करेक्ट एंसर हो जाएगा गर्म करने पर जिन पदार्थों का आयतन घटता है दाब बढ़ाने पर उनका गलनांग भी कम होता है जैसे कि बर्फ उसके बाद बात करें कि गर्म करने पर जिन पदार्थों का आयतन बढ़ता है जिन पदार्थों का अगर बात करें कि आयतन बढ़ता है दाब बढ़ाने पर उनका गलनांग भी बढ़े जाता है ठीक है फ्रेंट जैसे कि मूम घी इत्यादी चली और सभी द्र और इस्प्रशन का सई अंसर ऑप्शन नंबर जो है डी हो जाएगा प्रती लेखन यानि के ट्रांस्क्रिप्शन अगला कोस्ट देखेंगे नेक्स्ट कोस्टन है कि सुची से मिलान करना है एक तरफ जो है सुची वन है और दूसरी तरफ सुची तू दिया हुआ है तो देख प्रकोष्ट होता है और तारा मचली जो की इस्टार फीश है इसमें जो है हिर्दय नहीं होता है तो इसका जो सही मिलान है यहाँ पर आप लोग देख लिएगा इसका सही मिलान क्या हो जाएगा 35 का ओप्शन C हो जाएगा सवर परतम कलिंग पर किसने विजय प्राप्त किय दिया था ध्यान रखेगा चलिए है हिम्त नेक्स्तों दिखियेगा कि घॉतव बुद्ध ने अपना अंतिम उपने आरी चीन के तो औब बात करें कि पहला उपने आरी Almaी सवर बात क्यांबी आपने श्रावस्ति में तो रख सड कुच आपको ध्यान रखना है ठीक है साथ उत्री भारत में पाटली पुत्र का स्थान पर कौन सा सरवाधिक महत्पून किंद बन गया जिसके आज-पास के सित्र को उत्तर प्रदिस कहते हैं तो ये कौन सा जगह था तो इसका सही अंसर क्या होगा दीखिए इसका सही अंसर जो होगा वो हो जाएगा option D कॉन्योज जो था मौखरी वंस की राजधानी थी और जो मौखरी वंस का जो राजा था ग्रह बर्मा इसके साधी किस्से हुई थी तो हर्सवर्धन जो था उसकी बहन राज्य सिरी थी उसी से हुई थी चली अगला कॉसन देखेंगे कि अमर कभी विद्यापती ने अपने सू ललित का कि राजना किस सासक की छत्रचाय में की तो यह किया था किसके छत्रचाय में सीव सिंग के छत्रचाय में ऑप्शन बी जो है करेक्ट एंसर हो जाएगा सीव सिंग ठीक है और यह लोग जो थे यह कहां के सासक थे इनका राज्य कहां था तो दरभंगा था चली हरे सिंग सीव बारताहार, option D, correct answer हो जाएगा, विस्वा प्रसिद मैयूर सिहासन मुगलों के किस भावन में रखा गया था, बार बार पुछा जाता है, तो मैयूर सिहासन बनवाया किस ने था, साहजहाने बनवाया था, ठीक है, साहजहाने बनवाया था, और इसको लखा जाता था, लाल के कि दिवाने आम में, option D, correct answer हो जाएगा, और इस पर बैठने वाला अंति मुगल सासक कौन था, ये भी पूछा जाता है, तो ये कौन था, अंति मुगल सासक, मुगल सासक था ये, मुहम्मद साह, ठीक है, और इसको लेकर कौन चला गया, तो नादिर साह ने आकरमन किया, और ये लेकर कि इसको इरान चला गया, चलिए, अगला कोशन देखेंगे, कि जायंधरम, स्वायतामबर और दिगामबर जो है, संप्रदाओं में कभी विभाजित हुए थे, important है, तो ये कभी विभाजित हो गये थे, ये विभाजित हो गये थे, चंद्रगुप्त मौरे की समय में, ठीके, चंद्रगुप्त मौरे की समय में, चलिए, अगला कोशन देखेंगे, अगला कोशन है, कि 1475 रुप्या, पांच वर्स के लिए निवेश करता है, सधारन ब्याज की दर्दी हुई है, तो ब्याज आपसे पूछा जारा है, तो फर्मुला आपको पता है, आप ल प्रथम धारन की याज था, ठीक है, चलिए, गुप्त मंश कहा सधाप कोँ था, स्रीगुप्त था, आपको याद रखना है, समुद्र गुप्त को क्या कहा जाता था, भाष्ण का नैपोलियन कहा जाता था, चलिए, अगला कॵसन देखिएगा, कि रजिया सुल्तान के पतन क्या है तो Thailand की राजधानी का है Bangkok है इसकी मुद्रा क्या है बहत है ठीक है उसके बाद अगर बात करते हैं लीरा किसकी मुद्रा है तो लीरा जो है यह तुर्की की मुद्रा है ठीक है याद रखेंगे किसकी मुद्रा है लीरा लीरा जो है तुर्की की मुद्रा है Thailand की मुद्रा जाता है यह मापा जाता है बादलो के दिशाय मुगती ऑप्शन भी करेक्ट एंसर हो जाएगा अगर बात करी कि बर्सा का मात्रा किसे मापा जाता है तो याद रखीगा यह मापा जाता है रेंगेज से किसे रेंगेज से चलिए अगला कॉस्टन देखिएगा नेक्स्ट कुशन है हमारा 48 नमबर और फ्रेंट्स वीडियो को सेर जरूर कर जीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजी अगर पहली बार आप चैनल पर आए हैं बंगलादेस के उच न्याले के आदेस पर अब बंगलादेस का राष्टी नारा क्या होगा तो यह नारा हो जाएगा जोए बंगला ठीक है हिंडेन वर्ग रेखा किन दो देशों के बीच सिमा बनाती है तो हिंडेन वर्ग जो बनाती है यह बनाती है जर्मानी और पोलेंड क के बीच में बनाती है चलिए अगला कोश्चन देखिएगा कि समिधान का व्याख्याकार और सरक्षन कौन होता है यह होता है भारत का सुप्रीम कोड सर्वचिन आले ऑप्शन डी जो होगा सही अंसर हो जाएगा ठीके फ्रेंट ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट अंसर हो अगला कोश्चन देखेंगे नेक्स्ट कोश्चन है कि कि सहर में अंतराष्टी योग दिवस 2020 का आउजन किया गया है तो इसका आउजन किया जाना था कहां लेह में अगला कोश्चन है कि मुद्रा की कमी के कारण उत्पन आर्थिक मंदी को क्या कहा जाता है और फ्रेंट्स जनक किसको माना जाता है किसको भारत में पुछा जा रहे ठीक है तो भारत में किसको माना जाता है भारत में माना जाता है मेस स्वामिनाथन को ठीक है अगर विस्व में पूछा जाए तो विस्व में किसको माना जाता है नॉर्मन बॉर्लोग को ठीक है ध्यान रखना है और बादन में चलिए अगला कोशन पढ़ेंगे कि उच उचाई वाले छेत्रों और परिवतिय इलाकों में सटिक निगरानी रखने हैं तुँ भारत को भारत नामक ड्रोन मिला है यह किस संगठन के द्वारा विक्षित किया गया है इंपोर्टिन कोश्चन है तो यह किया गया है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन DRDO के द्वारा और DRDO के प्रिजेंट में चेयर्मेन कौन है के सतिस रेड़ी हैं जी सतिस रेड़ी है के सतिस रेड़ी नहीं जी सतिस रेड़ी है ठीक है के सिवन है इसरों के चेयर्मेन नेक्ष्ट कोशन देखिएगा कि आलिया एपिसोड में प्रधान मंत्री मोधी ने किस नाम से एक वीडियो ब्लॉगिंग प्रत्योगिता की घोश्णा की है वंदे भारत मीशन के तहाथ लोटने वाले नागरिकों के कॉश्णल मांचित्र के संचालन के लिए संसरकार ने किस पाहल की शुरुवात किया है तो यह किया है स्वदेश ऑप्शन भी करेक्ट अंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोशन देखेंगे कोस्टन नंबर 61 देखिएगा कि निमने लिखित में से किस राज एके अंदर शासितपरजेश ने सरकार की करमचारियों के लिए मेरा वतन एप लौंज किया है तो यह किस ने किया है यह किया है जम्मू और कस्मीर के आदिकारिक भाशा कौन तो सेंक्त रहष्ट संग के बारे में थोड़ा सा आप जान लीजे देखिए इसकी जो भासा है अंगरेजी है फ्रेंज है चीनी है रूसी अर्भी और एस्पेनिस है तो सही अंसर इसका आप्शन ए हो जाएगा इसके अस्थापना कब हुई थी 1945 में हुई थी 24 अक्टूबर क के दिन होई थी और इसका मुख्याले का है निव्यार्ग में है इसमें कुल कितने अंग है छे अंग है कौन-कौन से है तो महासभा सुरक्षा परिशत आर्थिक योब समाजिक परिशत उसके बाद अगर बात करें तो प्रयास परिशत ठीक है प्रन्यास परिशत जो एक न् किश विद्यक को राष्ट्पति के पास भेजती है तो समिधान के अनुसारी राष्ट्पति क्या कर सकते है तो आदिक क्या कर सकते हैं पुनर्विचार के लिए उसको वापस भेज सकते हैं मूल marketing पर प्रतिबंद लगा सकते हैं तो मूल अधिकार कैसा अनुच्छेद में 12 से लेकर के 35 तक में है, समिधान के भाग 3 में है, और इस प्रशन का सही अंसर जो है, option B हो जाएगा, option B हो जाएगा कुछ उद्यस्यों के लिए, राजयों को कुछ युक्ति प्रतिवन्द लगाने के लिए अनुमति प्रदान की जाती है, next question देखेगा कि भारत का राजनेति यूमन याने की integration किस बुद्य जीव का कमाल है, भारत का जो integration हुआ था, ये किसके द्वारा किया गया था, सरदार बल्लब भाई, पटेल के द्वारा किया गया था, important है, चलिए, अगला question देखेंगे, 66 number, कि ओजोन चारन के स्वास्त को किस रूप से खत्रा उत्पन होता है important है, बताएगा, science or option C, सवेंदन तंत्रिय उतेजन, ठीक है, CFC जो है, उजोन परत का सबसे main reason है, चलिए, अगला question देखेंगा, next question है, कि निमलिकित में से, किस भारतिये ने Asia के लिए, 2020 राष्ट मंडल लगू कथा पुरसकार जीता है, important question, तो ये जीता है, कृतिका पांड है, वो कौन सी है, सबसे बड़ी गल्फ जो है, ये कौन सी है, तो ये है, Mexico की खाड़ी, option A, correct answer हो जाएगा, ठीक है, और ये कहां है, उतरी अमेरिका में है, मेक्सिको की खाड़ी, चलिए, अगला question देखेंगा, अगला question है, कि Portland cement के प्रमक संगठनों में सामिल है, तो Portland cement के संगठन में जो सामिल है, वो क्या है, lime है, silica है, और alumina है, ठीक है, 1824 सिस्वी में जो है, एक British इंजिनियर, जोसफ एस्पीडन ने, जो है, cement की खोज की थी, जोसफ एस्पीडन, आपको नाम याद रखना है, पूछा जाता है, कि cement की खोज किस ने किया था, next question देखेंगा, इंसुलीन स्रावित होता है, इंसुलीन जो है, कहां से स्रावित होता है, यह प्रशन बार-बार पूछा गया है, और मुझे उमीद है कि आपको पता भी होगा इसका answer, तो देखेंगे, इंसुलीन जो है, यह स्रावित होता है, अगला question देखेंगा, कि वर्ष्ट 2020 की जन ग कि एरल का है कि 72 नमर दिखिएगा 72 नमर रेफेंट्स कि नंदवंस के पस्थ मगत पर किस राजवंस ने शासन किया तो नंदवंस के आंखरी राजा थो जो घानानंथ उसको चद्रगुप्त मौरे ने पराजित किया और मगत पर जो है मौरवंस के अस्थापना कि बिहार में क इस अस्थान पर भारती राष्टी कॉंग्रेस का उनी 12 का दिवेशन हुआ था तो यह हुआ तक गया में और इसका देख्षता किस ने किया था चितरंजन दास ने किया था राज्य रोहन समारों की विश्थित विवरन इनमें से किस में मिलता है 74 का बताएगेगा सही अंसर क्या होगा सही पैसी इसका होजाएगा आपसन नंबर ए हो जाएगा अथरवेदों место अथरवरन की रसना किस ने कियाए अगला कुष्ण देखिएगा नेक्स्ट क्शन है कि बायोप्सि क्या है बायक्सि क्या है । बायोप्सि क्या पर्थम बार जो है कब और कहां गया गया था तो राष्ट्रिय गान और राष्ट्रिय गीत कन्फ्यूजन है आपको क्या तो देखे राष्ट्रिय गान कौन सा है जन गन मन है ठीक है इसमें जन गन गन और गन तो गन और गन रिलेट की देगा जन गन मन में जन गन गन और इसम कब गया गया था यह 27 दिसंबर 1911 को कलकता अजीवेशन में जो है गया गया था अगर आगे बात करते हैं कि जो हमारा बंदे मात्रम है यह कब गया था तो यह गया गया था 1896 के कलकता अजीवेशन में ही ठीक है अगला कोस्टन देखिएगा नेक्स्ट कोस्टन है कि निमलेकित में से कौन राष्टी विकास परिशत का सदस से नहीं होता है इंपोर्टेंट कोस्टन देखिए राष्टी विकास परिशत की अस्थापना जो है 15 मार्च 1950 को ही थी याद रखेगा ठीक है और इसका जो अध्यक्ष होता है वो कौन होता है भारत का प्रदान मंत्री होता है और इसमें जो है भारत की राष्ट पति इसके सदस नहीं होते है संहित नाटक अगआदमी देश का को तो संहित के विकास का संवार्दन करती है इसके अस्थापना किस वर्स होई थी तो सही अंसर इसका क्या हो जाएगा इसके अस्थापना जो है, कब होई है, 79 का सही अंसर बताईएगा, option B हो जाएगा, 1903 में, निमलिकित में से कौन बिटामिन B कम्प्लेक्स का समोह से संब्ध नहीं है, इसकॉर्विक एसीड जो है, यह बिटामिन C का रासानिक नाम है, तो यह B कम्प्लेक्स से संब्ध नहीं है, नेक्स्ट कोशन देखे, किस देश की सीमा बिहार से जूरती है, तो बिहार से जूरती है नेपाल की सीमा, अगला कोशन देखेगा, कि प्रतम उपदेश देते समय, बुध मुर्ती के हाथों द्वरा संकेतित मुद्रा कहलाती है, तो सही अंसर इसको क्या हो जाएगा, सही अंसर हो जाएगा, ओप्सन नमबर B, धर्म सक परवर्तन मुद्रा कहलाती है, बिहार में किस प्रकार के वनों की अधिक्ता है, तो बिहार में जो है, सुस्क परण पातिव वन की भी सेस्ता है, तिरइपूरी कॉंग्रेश में सुभास्चंद्र पोस के तयाग पत्र के बाद कॉंग्रेश का mark बना JC तुरद देखे दोनों अध्यवेशन चाहिए धाar किसो ने कया था सुभास्चंद्र प्राशु ने किया था और इनकी त्याग पत्र के बाद जो है किनको बनाया गया ठा राजिंद्रप्रसाद को अध्यक्स सुना गया था जब कोई पाने में डाली जाती है तो उसकी सतह से बोलोले उठते होगे दिखाई देते हैं इसका कारण क्या है इसके क्या है इसके कारण है कि ईट के द्वार्धा विस्ताफित हावा नेक्स्ट कोस्टन देखिएगा, नेक्स्ट कोस्टन है हमारा 86 नंबर, फ्रेंट्स वीडियो को लाइक कर जीज़े और एक सेर जरूर कर जीज़ेगा, डिये ने फिंगर प्रेंटिंग किये अब इसकारक प्रोफेसर एलेक जैफरी कहां की निवासी थे, इंपोर्टेंट है, तो ये हैं Great Britain के, अगला कोस्टन देखिएगा, अगला कोस्टन फ्रेंट्स इंपोर्टेंट है, जब भी आप वीडियो को देखिए, ध्यान पुर्वक देखिए, और कोसिस किजिए कि आपका एक भी प्रशिन जो है, गलत ना हो, सारे प्रशिन को खुद से एंसर देने का किजिएगा, कोस्टन नमर 87 है कि विस के रूप में सायनाइड की क्रिया प्रेटेक्स ता किसको प्रभावित करती है, तो ये किसको प्रभावित करती है, ये आपसे पुछा जा रहा है, तो किसको प्रभावित करती है, पताएगा, ये जो है प्रभावित करती है, रक्त में रूपकशिजन की सरुम्पत देखेगा कि मद्य प्रदेश्क में जाता है क्या यह कहां पे बनाए जाता है होसंगा बादने लुए अप्षक वर्टत के हिसे ऐंड xuर्ट प्रिंटिग प्रेस प्रेहां कि है है और नेपनागर में आखबारी यह मील है चली अगला कुस्सन देखिएगा कि मिट्टी की तेल के लेंप की बत्ती में तेल चाड़ने का कारण क्या है तो किसी कत्व है निमलिखित में से सबसे कम तरहें दगड़ वाला विकरन कौन सा है तो सही अनसर इसका ओप्शन नमबर ए एक्स किरन का जो तरंग दर्ज है बाकी इसमें सबसे कम होता है इसका जो तरंग दर्ज का परिशर होता है वो 10 to the power minus 10 मीटर से लेकरके 10 to the power minus 8 मीटर तक का होता है और एक्स किरन की खोज किस ने किया था रोंग जय ने किया था next question देखिएगा कि भारती मुल्के कि सांसत को ब्रेटिन ने अपना वित्यमंत्री निक्त किया तो यह किया है रीसी सुनक को यह भी प्रश्ण में करवा दिया हूं इंदर धरुस बनने का कारण क्या है इंदर और प्रश्ण के पुछा जाता है तो इनको जो है 1921 में दिया गया था किस चेतर में भातीकी के चेतर में दिया गया था और किस के लिए दिया गया था तो प्रकास विद्ध प्रभाव के लिए दिया गया था ठीक है 93 का ऑप्शन सी जो है इसका सई अंसर हो जाएगा ठीक है चलिए अगला कॉस्टन देखेगा नेक्स्टोन फ्रेंजस देखेँगे नेक्स्टि कॉस्टन है कि पानी के अंदर गोता खोर सांस लेने के लिए परियोग करते हैं तो यह लोग क्या लेकर जाते हैं कौन सा सिलेंडर यह ऑक्सिजन और हिलियम के मिशरन जो है किया जाता है अगला कोश्चन देखिएगा कि राष्टी इवा दिवस कब मना जाता है तो राष्टी इवा दिवस यह मना जाता है कब 12 जन्वरी को important है 12 जन्वरी को मनाय जता है important है ध्यान लखिएगा चलिए अगला पुस्तन देखेंगे और किसके जनम दिन के उसर पर मनाय जता है तो स्वामी विवेका नंद के जनम दिन के उसर पर मनाय जता है 97 नमर देखिए math का प्रशन है देखे रोहन और रोहित जो है एक साथ किसी काम को 10 दिन में समाप्त कर जता है जबकि रोहन जो है उससी काम को 15 दिन में करता है तो रोहित अकेला किसी काम को कितने दिन में करेगा उसी काम को तो देखे कुछ नहीं करना है 1 बटा 10 इसको लिए लिए उलड जीजेगा और इसको 1 बटा 15 इसमें से घटा जीजेगा तो आजागे कितना 1 बटा 30 आजाएगा सहियनसर कितना हो जाएगा 30 दीन हो जाएगा क्लोरोफर्म को हावा तता सुरे के प्रकाश में रखने पर क्या प्रआप्त होता है तो यह प्रआप्त होता है यह चली आगला कोशन दिखेंगे अगला कोशन है ए इस त remainder से नकरात्मक के लिए भारत के गिर्कालिक विदेशी ब्रणा जारी करता default rating पर outlook को स्वोधित किया है और भारत को कौन से rating अब प्रदान किया है तो ये किया है कौन सा rating ये किया है triple B rating ठीक है ये एक rating agency है फीस ratings सो नमर देखिए कि निमली कितने से किस vitamin की कमी से जनन छमता कम होती है फ्रेंड्स ये question मैं कई बार आपको बताया हूँ इसका answer आप लोग comment करके बतायेगा और वीडियो कैसी लगी है ये भी बतायेगा और जितने भी practice rate है इससे पहले वाले एक से लेकर के 14 अको सबको देख लिजेगा अपने ख्याल रखेगा वीडियो पर आपको मिल जाएंगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में thanks for watching